नमस्कार किसान भाइयों, आप देख रहे हैं कृषि निदान यूट्यूब चैनल। तो किसान भाइयों, हमें ट्रैक्टर लेने से पहले कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए और किस किस की जानकारी, चीज़ों की जानकारी हमें यहाँ पर होना चाहिए एक ट्रैक्टर खरीदने से पहले, क्योंकि इस पूरी जानकारी जो है हमें ट्रैक्टर या ट्रैक्टर जो बेचते हैं वो नहीं देते हैं, क्योंकि सबसे बड़ा गुरु जो होता है हमारा किसान ही है। तो सबसे पहले आप किसान की राय ज़रूर लीजिएगा कि अलग अलग ट्रैक्टर हैं जिन्हीं किसान भाइयों के, उनसे जाकर पूछ लीजिएगा। और आज हम इस वीडियो में बताने वाले कुछ पॉइंट की जिनकी जानकारी आपको थोड़ी बहुत तो होनी ही चाहिए। सबसे बात कर लेते हैं कि पहली जानकारी जो होनी चाहिए आपको वो है इंजन की जानकारी आपको यहाँ पर होनी चाहिए। इंजन में कोई तीन पॉइंट यहाँ पर मैं रखूँगा जिसके बारे में आपकी जानकारी यहाँ पर होनी चाहिए। इंजन की बात करें तो कितने सिलेंडर का आपका इंजन है इसके बारे में भी आपको जानकारी यहाँ पर होना चाहिए। दो सिलेंडर के भी ट्रैक्टर मिल जाते हैं, तीन सिलेंडर और चार सिलेंडर के भी यहाँ पर आपको ट्रैक्टर मिलते हैं, आ, इंजन के ट्रैक्टर मिलते हैं। तो इनके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए कि कौन सा आपके लिए प्रेफरेंस ज़्यादा करता है, कौन सा अच्छा रहता है। जितने ज़्यादा सिलेंडर का ट्रैक्टर रहेगा उतना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। अब बात करें कि आपको टर्बो या ई इंजन, कैसा इंजन इंजन जो है हमारे लिए बेहतर रहेगा, टर्बो इंजन अच्छा रहेगा या ई इंजन अच्छा रहेगा, इसके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। और इसके ई और टर्बो के रूप में एक और बढ़िया में या फुल वीडियो आपके लिए बना दूंगा कि ये क्या होते हैं और किस तरह से काम करते हैं। अब बात करें इंजन की तो एक इनलाइन और रोटरी पंप होता है इंजन में, तो कौन सा बेहतर रहेगा हमारे लिए, इंजन में इनलाइन रोट इनलाइन पंप अच्छा रहेगा या रोटरी पंप अच्छा रहेगा। तो बहुत सारे किसान भाइयों का यहाँ पर कहना है कि इनलाइन जो पंप है वो इंजन में जो है बेहतर रहता है, तो आप ख़रीदने से पहले इनलाइन पंप वाला ही ट्रैक्टर यहाँ पर ख़रीदें। ट्रैक्टर खरीदने से पहले हमें एक और जानकारी यहाँ पर होना चाहिए हाइड्रोलिक लिफ्ट के बारे में, क्योंकि अगर हम किसान हैं तो हाइड्रोलिक के सिवा हम कोई भी कार्य यहाँ पर नहीं कर सकते हैं। हम ना तो कल्टीवेटर चला सकते हैं, ना रोटावेटर चला सकते हैं, ना यहाँ पर सीडल चला सकते हैं। तो इसके लिए हमें ये जानकारी होनी चाहिए कि हमारा जो हाइड्रोलिक है वो एडीडीसी टाइप का हाइड्रोलिक लिफ्ट है या नहीं है, यानी कि उसमें दो सेंसिंग लीवर लगे हुए या नहीं लगे हुए हैं, इसके बारे में भी हमें यहाँ पर जानकारी होना चाहिए अगर हम एक ट्रैक्टर खरीद रहे हैं तो। दूसरी बात हमें ये जानना चाहिए कि हमारा जो हाइड्रोलिक लिफ्ट है उसकी सेंसिंग कितनी दी गई है, सिंगल पॉइंट सेंसिंग यहाँ पर दी गई है या डबल पॉइंट सेंसिंग यहाँ पर दी गई है, इसके बारे में हमें जानकारी यहाँ पर होना चाहिए ताकि हमारी जो लिफ्ट है उसकी कार्य करने की क्षमता जो है यहाँ पर अधिक हो। दूसरी बात हमें ये जानकारी होनी चाहिए कि हमारा हाइड्रोलिक लिफ्ट है उसका पंप अलग होना चाहिए और पावर स्टीयरिंग को जो पंप है वो यहाँ पर अलग अलग होना चाहिए। हमें ट्रैक्टर लेने से पहले इसके बारे में भी जानकारी यहाँ पर होनी चाहिए। तीसरा पॉइंट हमें ये जानकारी होनी चाहिए कि इस ट्रैक्टर की मार्केट वैल्यू और सर्विस वैल्यू जो है वो कितनी है, यानी कि हम कोई ट्रैक्टर खरीद रहे हैं और हम ऐसा तो नहीं है कि हम कोई ट्रैक्टर खरीद रहे हैं तो उसे पुराना होने के बाद बेचेंगे नहीं, कि एक ही ट्रैक्टर हमारा ज़िंदगी भर चलने वाला, ऐसा नहीं है। बहुत सारी कंपनियां क्या करती है कि ट्रैक्टर तो बेच देती है, उसके बाद चली जाती है, तो उसके पार्ट्स जो है ट्रैक्टर के पार्ट्स हमें अवेलेबल नहीं होते हैं मार्केट में। तो इसके लिए हमें ट्रैक्टर की मार्केट वैल्यू ज़रूर देखनी चाहिए। और बहुत सारे कंपनियाँ तो चली जाती है, लेकिन पुराना होने के बाद जब हम बेचते हैं तो उसकी मार्केट वैल्यू जो है उसका प्राइस जो है हमें बहुत कम मिलता है। इसीलिए ट्रस्टेड कंपनियों पर ही आप विश्वास करें जो सालों से ट्रैक्टर बना रही है और बेच रही है, उन्हीं कंपनियों के ट्रैक्टर आप यहाँ पर खरीदें। तो इस बात का आमतौर पर आपको ध्यान रखना चाहिए अगर आप एक ट्रैक्टर यहाँ पर खरीद रहे हैं तो। चौथे पॉइंट की बात करें अगर हम ट्रैक्टर खरीदने से पहले तो फ्यूल इकोनॉमी के बारे में हमें जानकारी यहाँ पर होनी चाहिए कि यानी कि आपको जो ट्रैक्टर खरीदने जा रहे हैं वो कितना एवरेज यहाँ पर हमें देता है, क्योंकि दिन ब दिन जो है डीजल के प्राइजेज जो है बढ़ते जा रहे हैं, पैसे बढ़ते जा रहे हैं, तो ऐसा ट्रैक्टर हमारे लिए नुकसानदायी साबित हो सकता है जो कि ज़्यादा खपत डीजल की करता हो। तो इसकी सही जानकारी जो आपको कोई ट्रैक्टर वाला नहीं देगा, इसकी सही जानकारी आपको एक किसान भाई ही दे सकता है। तो आप अपने गाँव शहर जहाँ भी रहते हैं वहाँ से अलग अलग कंपनियों के जिसने भी ट्रैक्टर रखे हुए हैं किसान भाइयों ने, उनसे जाकर आप ज़रूर पूछिएगा कि आपका जो ट्रैक्टर है वो कितना एवरेज यहाँ पर देता है। तो इसके बारे में भी आपको जानकारी यहाँ पर होना चाहिए ट्रैक्टर खरीदने से पहले। पांचवा पॉइंट हमारा ये है कि हमें कितने एचपी का ट्रैक्टर हमें यहाँ पर लेना चाहिए, यानी कि हमारा कोई काम अगर 35 एचपी के ट्रैक्टर से हो रहा है तो हमें प्लस पाँच और जोड़कर 40 एचपी का यहाँ पर ट्रैक्टर लेना चाहिए। अब इसके बारे में बा, बात करें कि क्यों हमें पाँच प्लस में लेना चाहिए, तो अगर कोई कार्य हमारे पैंतीस एचपी के ट्रैक्टर से हो रहा है तो वही काम अगर पाँच एचपी के ज़्यादा ट्रैक्टर से करेंगे तो उस पर लोड जो है कम आएगा, जिससे कि आपकी जो ट्रैक्टर की सर्विस है वो ज़्यादा दिनों तक यहाँ पर चलेगी और आपका ट्रैक्टर है ख़राब यहाँ पर नहीं होगा। इसीलिए हमें कोई भी कार्य कर रहे हैं, अगर हमारे रिक्वायरमेंट के अनुसार काम हो रहा है तो उससे पाँच एचपी की ज़्यादा ही ट्रैक्टर आप यहाँ पर ख़रीदें, ताकि जो आपका ट्रैक्टर है वो हमेशा अंडरलोड चले, जिससे वो ख़राब नहीं हो। अगर हम इसके फ़ायदे की बात करें कि क्यों हमें प्लस पाँच एच का ज़्यादा लेना चाहिए ट्रैक्टर, तो बार बार जो है आपको ट्रैक्टर यहाँ पर बदलना पड़ नहीं पड़ेगा। ज़्यादा एचपी वाला ट्रैक्टर से आपका काम जो है अच्छा करेगा, तो काम जो होता है हमारा लोड पर चलने से ज़्यादा लाइफ उसकी यहाँ पर बढ़ेगी। इसीलिए हमें जो है हमारा ट्रैक्टर जो है रिक्वायरमेंट के अनुसार से प्लस पाँच में हमें यहाँ पर लेना चाहिए। छठा पॉइंट जो हमारा बनता है कि ड्राइव कंफर्ट ट्रैक्टर हमें लेना चाहिए, क्योंकि हम कोई ट्रैक्टर तो खरीद लेते हैं लेकिन आठ दस घंटे उसे जब चलाते हैं तो उसके बाद हमें लगता है कि अरे यार यहाँ पर गियर यहाँ पर नहीं होना चाहिए था, साइड में होना चाहिए था, हमारा लिफ्टिंग सेंसर जो है वो यहाँ होना चाहिए था, इतना नीचे नहीं होना चाहिए था। ऐसी समस्या आपको देखने को मिल सकती है। इसलिए ट्रैक्टर खरीदने से पहले एक बार ज़रूर ड्राइव टेस्ट कर ले कि आपके लिए कंफर्टेबल है या नहीं, इन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि कुछ पॉइंट हम यहाँ पर रखते हैं, जैसे कि बीच वाला जो गियर पॉइंट आता है हमारे लिए कुछ अच्छा नहीं रहता है, हमारे लिए कंफर्टेबल नहीं रहता है, हमें बार बार नीचे झुकना पड़ता है, स्ट्रिंग से हाथ डालना पड़ता है, तो हमें साइड वाले ही यहाँ पर गियर लेना चाहिए। उसके बाद जो है हमारा लिफ्टिंग सेंसर जो होता है हमें देखना चाहिए कि लिफ्टिंग सेंसर कहाँ लगे हुए हैं, ज़्यादा नीचे तो नहीं है, ऐसी बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। उसके बाद हमें ध्यान रखना चाहिए कि कूलिंग सिस्टम है या नहीं, हमारे ट्रैक्टर में कूलिंग सिस्टम है या नहीं, ऐसी बातों का जो है हमें ध्यान रखकर ही हमें ट्रैक्टर यहाँ पर ख़रीदना चाहिए कि जब जब हम ड्राइविंग करें तो अभी हम कंफर्टेबल यहाँ पर लगे। हमारी जो सीट होती है वो कितनी नीचे है, कितनी ऊंची है, आगे पीछे होती है या नहीं, इन बातों का भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि हम फिर ट्रैक्टर खरीदने के बाद हमें हमारी कमर को दर्द होने लगता है, ऐसी कुछ समस्या आ सकती है आपके साथ। तो ट्रैक्टर खरीदने से पहले आपको ड्राइव टेस्ट यहाँ पर ज़रूर कर लेना चाहिए। सातवां पॉइंट हमारा ये है कि हमें कौन सा क्लच वाला यहाँ पर ट्रैक्टर खरीदना चाहिए, सिंगल क्लच वाला ट्रैक्टर खरीदना चाहिए या डबल क्लच वाला खरीदना चाहिए। तो मैं आपको ये रेफरेंस करूँगा कि आप डबल क्लच वाला ही ट्रैक्टर यहाँ पर खरीदें, क्योंकि सिंगल क्लच वाला सस्ता आपको ज़रूर पड़ जाएगा, लेकिन उसमें आपको बहुत सारी परेशानी जो है फेस करनी पड़ सकती है। क्योंकि अगर हम डबल क्लच वाला अगर ट्रैक्टर खरीदते हैं तो बहुत अच्छा यहाँ पर आपके लिए रह सकता है, क्योंकि हम थ्रेसर चलाते हैं, मल्चिंग चलाते हैं तो आपको उन्हें पीटीओ से ही चलाना पड़ता है, और अगर हम ऐसी स्थिति में अगर सिंगल क्लच वाला ट्रैक्टर खरीदते हैं तो वो आपके लिए नुकसानदायी यहाँ पर साबित हो सकता है और आपको बाद में यहाँ पर पछताना पड़ सकता है, क्योंकि भविष्य की रिक्वायरमेंट के अनुसार आपको डबल क्लच वाला ही ट्रैक्टर आपको यहाँ पर खरीदना चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट जो थे हमने रखे हैं आपके सामने, जिनकी जानकारी आपको होना चाहिए और जी इन्हें जानकारी होने के बाद ही आपको एक ट्रैक्टर यहाँ पर ख़रीदना चाहिए। और मैं सबसे पहले बता दूं कि आप ट्रैक्टर खरीदने से पहले किसी एजेंट से बात मत कीजिए, किसी दूसरे से बात मत कीजिए। आपको सबसे बड़ा बढ़िया राय जो देगा आपको एक किसान ही देगा। तो अलग-अलग कंपनियों के जिन्हीं किसान भाइयों के ट्रैक्टर हैं उनके पास जाकर आप सही से जानकारी ले, तभी जाकर आप ट्रैक्टर खरीदें, ताकि आपको बाद में जो है पछताना ना पड़े और आपका जो पैसा यहाँ पर बर्बाद ना हो। तो किसान भाई, छोटा सा वीडियो जो है आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।